ओम सिरी गनीशाय नमदोस्तो एश्टो समाधान यूट्योब चैनल में आपका हारदिक स्वागत हैं दोस्तो आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं 6 सितंबर मंगलवार के रासी फलक के बारे में कीह दिन करक राशी वालों के लिए कैसा रहने वाला हैं किन-किन चीजों से इनको फाइदा होगा किन-किन चीजों से इनको सावधान रहना होगा इनकी लव लाइफ कैसी रहेगी करियर कैसा रहेगा बिजनिश और व्यापार कैसा रहेगा और स्वास्थ की महतपपूर्ण जानकरी हम आपको देंगे और इस वीडियो के अंत में हम आपको एक उपाई भी बताएंगे जिससे आप अपने आज के दिन को और भी अच्छा और बहतर बना सकें दोस्तो आगे वीडियो सुरू करने से पहले मेरी आप लोगों से रिक्वेस्ट है अगर आप हमारे इस चैनल पर नए हैं तो चैनल लोग सब्सक्राइब करें साथ में नोटिफिकेशन बेल को भी दबाएं जिससे समय समय पर आप लोगों तक हमारी ने ने वीडियो पहुंश सके चलिए दोस्तो बात करते हैं कैसा रहेगा करकराशी वालों के लिए मंगलवार का दिन सबसे पहले बात करते हैं कि आपके लिए आज पॉजिटिव रहने वाला है दोस्तो आपका प्रियास आज आपको अच्छी कामिया भी दिला सकता है यदि आप राजनीती में विश्वास रखते हैं तो इस समय प्रियास कर सकते हैं आपको सफलता प्राप्थ हो सकती है संतान पक्ष आज अनुकूल रहने की संभावना बन रही है आज आपको अचानक धन प्राप्ती के भी अवसर प्राप्त हो सकते हैं इसमें आपका भग्य अच्छा साथ देगा साती साथ आज आपके प्रतेकारे सरल्ता पूरुवक संपन होंगे किसी मनोहर इस्थल पर प्रवास हो सकता है पुराने मित्रों से मुलाकात होगी जो लाबदैक रहेगी धर की साज सजावट में नयापन लाएंगे वहन शुक भी आज आपको प्राप्त होगा नई योजनाएं और विचार धरा की नवीनता से व्यपार प्रगर्ती की दिसा में अगरसर होने लगेगा कला के प्रती आज आपकी अभी रूची विशेश रहेगी आपकी आज अनेको एक्छाएं पूरी हो सकती है जिससे आप प्रसन चित रहेंगे और बहुत समय से अटकी हुई कोई योजना पूर्ण हो जाएगी जिससे आपको अच्छा धनलाब भी होगा जिससे आपका मन बहुती प्रसन रहेगा आज आपको घर परिवार और संतानों के मामलों में आनंद और संतोस की भवना का अनुबब होगा इश्वर की आरादना जाप और अध्यात्मिक्ता आपको सांतिक अनुबब कराएंगे कार्य छेत्र में अपनी महनत से सफलता मिलेगी इसके फलसरूप आत्म विश्वास बढ़ेगा और मन उत्साहित रहेगा कार्य छेत्र के सवी काम सफल होंगे अठके हुए कार्य आज पूर्ण हो सकते हैं गिरहें एम शंतान संबंदित सुब समाचार मिलेंगे विध्यारत मौज मस्ती करेंगे और पढ़ाई में जो महनत की है उसका फल सफलता के रूप में भी मिलेगा दोस्तो बात कर लेते हैं आज आपके लिए क्या नेगटिव हो सकता है दोस्तो आज का समय आपके लिए काफी उतार चड़ाव से भरा रहने के बावजूद भी काफी अच्छ रहने वारा है मुश्किल हालात से बचने के लिए आपको एक अच्छी बजट योजना तैयार करनी चाहिए और उस पर अमल भी करने की आवशकता है अन्यता आप फाइनेंसियल समस्याओं के बीच खुद को गहरा पाएंगे कार्यभार की आज अधिकता रहेगी जिससे शा अपना कीमती वक्त बच्चों के साथ गुजारें जल्दबाजी में फैंसला ना लें ताकि जिन्दगी में आगे आपको पच्छताना ना पड़ें साथी साथ अपना काम किसी और पर ना टालें और स्वेम अपना कार्य करने की आदर प्रालें माता पिता का अवस्चे ध्य क्योंकि उनकी सेवा के बिना भग्य और सुक की प्राप्ति असंभव है। कुछ परिस्तितियां आज ऐसी बन सकती हैं जो तनाव बढ़ाएंगे धर्मिक कारों के पीछे धन खर्च हो सकता हैं नए काम में रुकावट आ सकती हैं समस्याओं को सुल जाने के लिए किसी की सला आप अवश्च चलें दोस्तों से वाद विवाद करने से बचें बहस करने स मुसीबत में आज आप फस सकते हैं यात्राओं को भी आज आप टालें आपके लिए अच्छा रहेगा दोस्तों बात कर लेते हैं आज आपकी लव लाइफ के से रहने वाली हैं दोस्तों प्रेम संबंदों को मदूर बनाए रखने का प्रियास सफल हो सकता है दामपत्य जी में मजबूत ही आएगी अपने प्रेम प्रसंग के बारे में इधर उधर की बाते ना करें आपको अपने जीवन में प्यार और रोमांस का स्वागत करने के लिए तयार रहना चाहिए यदि आप किसी रिस्ते में पहले से हैं या किसी की तलास में हैं तो वह मिल सकता है तो आपको इस मामलों में खुसी मिल सकती हैं रोमांटिक आकर्शन की आज संभावना है मनोरंजन के लिए आज आप उनके साथ सिनेमा देखने जा सकते हैं और लंच वे डिनर भी आप साथ करेंगे दोनों के बीच कोई तोफो का भी आज आदान प्रदान होगा दोस्तो आज क जीवन के लिए बहुती अच्छा दिन रहने वाला है दोस्तो बात कर लेते हैं आज आपका वेवसाई केरियर कैसा रहने वाला है दोस्तो कारे भार की आज अधिकता रहेगी लेकिन अपने प्रियासों से कारों में आपको सफलता मिलेगी वेवसाई में धनलाब और नौकर और वेवसाय में आपको सफलता अच्छी प्राप्त होने की संभवना रहेगी आर्थिक लाब प्राप्ती के रास्ते खुल सकते हैं धनलाब संचे करने का भी प्रत्न सफल हो सकता है साथ-साथ आज आपको अपने व्यवसाय को लेकर कोई यात्राएं हो सकती है जिनका आपको शकारात्मक प्रणाम प्राप्त होगा जेहां दोस्तों व्यवसाय की द्रश्टी से आज की स्थिति आपके लिए काफी अनुकूल रहने वाली है और इस समय कुछ अच्छा लाब आपको प्राप्त हो सकता है जिसका आप लंबे समय से इंतजार कर रहे थे विध्यार्तियों के लिए भी दिन आज का मिला जुला रहने वाला है दोस्तो बात कर लेते हैं जा आपका स्वास्त कैसा रहने वाला है दोस्तो ब्रहम भे वे पीडा की इस्तिती आज उत्पन होने के पूरे आसार बने हुए रहेंगे खान पान पर आज आपको विसेज ध्यान देना होगा वरना पाचन किरिया खराब हो सकती है जिसके कारण पूरे दिन मन खराब रहेगा स्वैम का ध्यान रखें और खुद को किसी भी तरह मांसिक रूप से कमजूर ना पढ़ने दें तनाव को दूर करने के लिए अपनी जीवन सैली में थोड़ा बदलाव लाएं इसके लिए आप अपने खान पान पर ध्यान दें और अपने स्वास्त को और भी अच्छा रखने के लिए आप रोजाना योग करें वयाम करें स्वास्त रहें दोस्तो बात कर लेते हैं आज आपके लिए विशेश उपाई क्या है दोस्तो आज आप इशनान आदी से निर्वत रहोने के बाद एक धागे में चार मिर्चे डालें उसके उपर एक नीबू डालें और फिर उसके उपर आप तीन मिर्चे और लगाएं जा दोस्तो इसके बाद आप भगवान बजरंग बली का इसमरन करते हुए इसे घर और वेवैसाय के दरवाजे पर लटगा दें जा दोस्तो ऐसा करने से नकारात्मक्ता खत्म हो जाएगी और सकारात्मक्ता का संचार होगा और आपको धन सुक संपत्ती की प्राप्ती होगी और आपको ऐसा करने से अवश्य ही विशेस लाभ प्राप्त होगा या दोस्तो भगवान बजरंग बली का आशिरबाद आपको प्राप्त हो सच्चे दिल से कमेंट स्पोक्स में जै बजरंग बली अवश्च लिखें और वीडियो को लाइक करना ना भूलें धन्यवाद